दोस्तों, chanakya niti चाणक्य द्वारा रचित एक नीति ग्रंथ है जिसमें जीवन को सुखमय और सफल बनाने के लिए उपयोगी सुझाव दिए गए हैं। जानिए चाणक्य की कुछ ऐसी महत्वपूर्ण नीतियां जो आपको जीवन के किसी न किसी मोड़ पर काम आ सकती हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। दोस्तों, अगर आप अपने जीवन में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।
दोस्तों, वैसे तो आचार्य चाणक्य ने खुशहाली भरे जीवन के लिए कई रहस्य बताए हैं, लेकिन शायद आचार्य चाणक्य को इस बात का अंदाजा था कि किसी भी पुरुष को सबसे ज्यादा दुख तब होता है जब वो किसी स्त्री द्वारा धोखे का शिकार होता है। इसलिए खासकर आचार्य चाणक्य ने पुरुषों को ऐसी स्त्रियों से सावधान रहने की सलाह दी है जो कि उन्हें धोखा दे सकती हैं। आचार्य चाणक्य ने स्त्रियों के कुछ ऐसे रहस्य बताए हैं जिनसे कोई भी पुरुष किसी भी स्त्री के हाथों से धोखा खाने से बच सकता है। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको इसी के बारे में जरा विस्तार से बताएंगे। नंबर एक, आचार्य चाणक्य ने ऐसे लोगों से सावधान रहने की सलाह दी है जो औरतों की खूबसूरती देखकर शादी करते हैं। दोस्तों, अक्सर ऐसा देखा जाता है लड़के सुंदर लड़कियों की सुंदरता देखकर ही मंत्रमुग्ध हो जाते हैं। इसलिए आचार्य चाणक्य ने बताया है कि लड़की में सुंदरता से ज्यादा स्वभाव और उसके अच्छे लक्षणों पर ध्यान देना चाहिए। आचार्य चाणक्य के अनुसार जिस लड़की का स्वभाव अच्छा होता है वो घर को स्वर्ग बना सकती है, और अगर लड़की का स्वभाव बुरा है तो वो किसी भी घर को बर्बाद कर सकती है। नंबर दो, आचार्य चाणक्य के अनुसार शादी से पहले लड़की के अंदर सुंदरता नहीं बल्कि उसके संस्कार देखने चाहिए। दोस्तों, लाख सुंदर होने के बावजूद अगर उसमें संस्कारों की कमी है तो वो कभी भी अच्छी पत्नी साबित नहीं हो सकती। आचार्य चाणक्य के अनुसार बुरे संस्कार वाली लड़की खुद ही पति पत्नी के रिश्ते को बचा नहीं सकती है। नंबर तीन, दोस्तों ऐसी लड़कियां जो महंगे कपड़े और गहनों को ज्यादा पसंद करती हैं वो अक्सर किसी अमीर घर के लड़के से शादी करने का सपना देखती हैं। इसलिए अगर आपके पास किसी ऐसी लड़की से शादी का प्रस्ताव आता है तो सावधान हो जाएं, क्योंकि अगर आप उसकी इच्छाओं को पूरा नहीं कर पाएंगे तो वो आपको एक ना एक दिन धोखा अवश्य देगी। ऐसी स्त्री से विवाह करने से पहले उसकी मर्जी जरूर जान लें। ऐसी स्त्रियां शादी के बाद भी अपने प्रेमी के बारे में सोच विचार करती रहती हैं, इसलिए ऐसी स्त्रियों से सावधान रहना चाहिए।
दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही अपने दोस्तों में इसे शेयर करें और रोज़ाना इसी प्रकार के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों, मिलते हैं एक इसी प्रकार के नॉलेजेबल वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।